नमस्कार, मैं Advocate Dhanwani बात करता हूँ कानून की। आज के दौर में हम डिजिटल ज़िंदगी जी रहे हैं। सबके हाथों में स्मार्टफोन आ गया है। कोई घटना, दुर्घटना, वाद विवाद होने पर लोग उसका वीडियो बनाने लगते हैं। कई बार लोग अपनी बात को सही साबित करने के लिए audio रिकॉर्डिंग भी करते हैं, कॉल रिकॉर्डिंग भी करते हैं। सवाल यह है कि इस प्रकार की रिकॉर्डिंग क्या कोर्ट में Evidence के रूप में एडमिसिबल है, और इस प्रकार की Evidence को कोर्ट में प्रूफ करने या पेश करने के नियम क्या हैं, आज इसी के बारे में बात करेंगे। आप सब अच्छी तरह जानते हैं कि कोर्ट में गवाहों और सबूतों के आधार पर ही फैसले किए जाते हैं। गवाहों और सबूतों के संबंध में सारे प्रावधान भारतीय साक्ष्य अधिनियम यानी कि Evidence Act में दिए गए हैं। Evidence Act की धारा पैंसठ ए के अनुसार electronic evidence को कोर्ट में पेश किया जा सकता है और धारा पैंसठ बी के प्रावधानों के अनुसार उसे कोर्ट में प्रूफ भी किया जा सकता है। अब सवाल ये उठता है कि electronic evidence क्या है। electronic evidence को दस्तावेजी साक्ष्य के रूप में माना जाता है। किसी भी डिवाइस यानी mobile, computer, laptop, CCTV camera में किसी भी प्रकार के डाटा एकत्रित करना, रिकॉर्ड करना, रिसीव करना या भेजना, चाहे वह डाटा audio के रूप में हो, वीडियो के रूप में हो या फिर ईमेल, व्हाट्सएप चैट या फिर एसएमएस के रूप में हो, वह सभी डाटा electronic evidence कहे जाते हैं। अब बात करते हैं इस प्रकार के electronic evidence को कोर्ट में पेश करने के नियम क्या हैं और उसे प्रूफ कैसे किया जाता है। सबसे पहला तरीका, जिस डिवाइस यानी मोबाइल, कंप्यूटर या लैपटॉप में वह Evidence रिकॉर्ड हुई है या रिकॉर्ड की गई है, उसे कोर्ट में पेश कर दिया जाए और कोर्ट में उस Evidence या रिकॉर्डिंग को चलाकर दिखाया जाए। जैसे मान लीजिए रास्ते पे कोई झगड़ा हो गया और उस झगड़े का वीडियो आपने अपने मोबाइल में शूट कर लिया और उसी मोबाइल को कोर्ट में पेश करके कोर्ट में चला दिया, तो कोर्ट इसे प्राइमरी Evidence मानता है। लेकिन किसी कारण से अगर कोर्ट में प्राइमरी Evidence पेश नहीं की जा सकती तो Evidence Act के अनुसार secondary Evidence भी कोर्ट में पेश की जा सकती है। इसे यूँ समझिए, मान लीजिए आपके साथ रास्ते पे कोई झगड़ा हो गया और दूसरे लोगों ने उसका वीडियो बना लिया। उस वीडियो को बाद में आपके मोबाइल पे व्हाट्सएप या किसी दूसरे माध्यम से शेयर कर दिया गया। अब आप उस झगड़े को कोर्ट में साबित करना चाहते हैं, उस Evidence को साबित करना चाहते हैं, उस वीडियो को कोर्ट में पेश कर देते हैं, लेकिन कोर्ट इसे मान्य नहीं मानेगा। इसके लिए आपको उस व्यक्ति से जिसने उसे जिसने वह वीडियो बनाया है और आपके साथ शेयर किया है, उससे एक सर्टिफिकेट लेना होगा। ये सर्टिफिकेट धारा पैंसठ बी के सब क्लोज फोर के अनुसार बनवाना होगा। इसमें क्या-क्या लिखा होता है और किस तरीके से सर्टिफिकेट तैयार होता है, किस तरीके से बनाया जाता है, इसका नमूना मैंने आपको स्क्रीन पे दे दिया, आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं।
लेकिन अगर जिस व्यक्ति ने ये वीडियो बनाया है और आपको शेयर किया, अगर वह न्यायालय में आकर के ये बता देता है कि ये वीडियो उसने बनाया है और उसके मोबाइल से बना है और जिरह का सामना करता है, तो फिर किसी प्रकार के सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब मान लीजिए यही झगड़ा किसी शॉपिंग मॉल के बाहर हुआ और शॉपिंग मॉल के सीसीटीवी कैमरा में इस झगड़े की रिकॉर्डिंग हो गई। पुलिस इस रिकॉर्डिंग के फुटेज लेकर के कोर्ट में पेश कर देती है, तो किसी प्रकार के सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है। लेकिन कोर्ट में ये साबित करना होगा कि जो रिकॉर्डिंग सीसीटीवी में हुई है या शॉपिंग मॉल के सीसीटीवी कैमरा में जो रिकॉर्डिंग हुई है वह नियमित रूप से होती रहती है और एक सामान्य प्रक्रिया के तहत ये रिकॉर्डिंग की गई थी। ऐसे में किसी प्रकार के सर्टिफिकेट की कोई आवश्यकता नहीं होगी। कुल मिलाकर अगर कोर्ट में पेश की गई Evidence जेन्युइन है, बिना काट छांट के है, कोई मैनिपुलेशन नहीं किया है, तो कोर्ट उसे वेटेज देती है, कोर्ट उसे मान लेती है। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि पेश की गई Evidence में कोई काट छांट नहीं हो, मैनिपुलेशन नहीं हो, मामले से रिलेवेंट हो। मान लीजिए मामला तो चेक बाउंस का है और आपने वीडियो लड़ाई झगड़े का पेश किया है, तो कोर्ट उसे नहीं मानेगा। जो जो audio video recording पेश की गई है वह बिल्कुल पूरी होनी चाहिए, साफ साफ उसमें आवाज़ होनी चाहिए, काट छांट नहीं होनी चाहिए। अक्सर देखा गया है लोग कॉल रिकॉर्डिंग के अपने मतलब के हिस्से को रख करके बाकी के हिस्से को काट करके कोर्ट में पेश करना चाहते हैं। अगर आप इस तरीके से कोई Evidence पेश करते हैं तो कोर्ट उसे नकार देगा, यानी मान्यता नहीं देगा, उसे कोई वेटेज नहीं मिलेगी। रिकॉर्डिंग अधिक पुरानी नहीं होनी चाहिए। यहाँ एक बात ध्यान देने वाली है, जिस डिवाइस में Evidence रिकॉर्ड की गई है या Evidence मौजूद है, अगर उसे असल रूप में, ओरिजिनल रूप में कोर्ट में पेश कर दिया जाता है तो किसी प्रकार के सर्टिफिकेट की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर ओरिजिनल डिवाइस पेश नहीं किया जाता है तो जिसके कब्जे में वह डिवाइस मौजूद है या मौजूद था उससे 65 बी का सर्टिफिकेट लेना होगा। उदाहरण और लेते हैं। मान लीजिए आपके ईमेल पर कोई मेल आया, आप उस मेल को कोर्ट में पेश करके प्रूफ करना चाहते हैं। आपने उसका प्रिंट लिया और कोर्ट में पेश कर दिया तो कोर्ट उसे मान्यता नहीं देता है। इसके लिए जिस मेल के सर्वर यानी ईमेल या जीमेल के सर्वर पर जिस पर असल मेल मौजूद है उसके अधिकारी से आपको सेक्शन 65 का सर्टिफिकेट लेकर के पेश करना होगा। अब आप सोच रहे होंगे ये कैसे संभव है, ये मुश्किल प्रक्रिया है। Supreme court ने हाल ही के अपने एक निर्णय में इस बात को स्पष्ट कर दिया है कि ऐसे मामले में कोर्ट में आपको एक प्रार्थना पत्र पेश करके ये बताना होगा कि कौन से मेल के सर्वर पर ये असल मौजूद है। कोर्ट स्वयं ही वहाँ के अधिकारियों को सेक्शन 65 का सर्टिफिकेट पेश करने का आदेश दे देगा। सारांश में अगर कोर्ट में पेश की गई Evidence जेन्युइन है, बिना काट छांट के है और बिना मैनिपुलेशन के, ये बात अगर आप साबित कर देते हैं तो कोर्ट उसे मान्यता दे देता है, वेटेज देता है। यहाँ एक खास बात और ध्यान रखने वाली बात है, कोर्ट में सबूत पेश करना अलग बात है और अपने केस को साबित करना अलग बात। इस पर फिर कभी बात करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।